pudina यानी mint एक ऐसी चीज़ है जो हमारे आसपास बहुत ही सामान्य तरीके से उपलब्ध हो जाता है। प्राचीन काल से ही एरोमा थेरेपी में पुदीने का उपयोग किया जाता रहा है। इसके अलावा मुख की दुर्गंध दूर करने के लिए जितने तरह के भी दंत मंजन आते हैं, टूथपेस्ट आते हैं, माउथ वॉश आते हैं, कैंडी आती है माउथ फ्रेशनिंग की, उसमें भी पुदीने का उपयोग या mint का उपयोग किया जाता रहा है। mint में जो मेंथॉल पाया जाता है उसका एक कामिंग इफेक्ट होता है, जिसके कारण फ्रेशनेस की फीलिंग आती है। पुदीने या mint की पत्तियों में एंटीऑक्सीडेंटल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इसके अलावा इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ वाला रोज़मेरिनिक एसिड भी पाया जाता है। इस एसिड का रोल यह होता है कि अस्थमा के मरीज़ों में सिम्टम्स को कम करने में इसकी बहुत अच्छी भूमिका मानी जाती है। इसीलिए एंटी एलर्जिक दवाओं में भी mint यानी पुदीने का प्रयोग किया जाता है। 2019 में फ्रंटियर्स ऑफ फार्माकोलॉजी नाम के एक ग्रुप ने अपनी रिसर्च में यह पाया कि अस्थमा की बीमारी को कम करने के साथ-साथ इस पुदीने में कुछ ऐसे कंपाउंड पाए जाते हैं जिनका हमारे metabolism में, डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए बहुत उपयोगी प्रभाव होता है। जैसे अगर स्टमक पेन हो रहा हो, एसिडिटी हो रही हो, वॉमिटिंग हो रही हो, गैसेज हो रही हो, आईबीएस हो रहा हो, तो पुदीने का अपने रॉ फॉर्म में अगर आप इस्तेमाल करेंगे थोड़े से पानी के साथ, तो इसमें पाए जाने वाला mint कंपाउंड मेंथॉल ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत अच्छा बनाने का काम करेगा। हमारे आयुर्वेद में पुदीने को पूतिहा कहा जाता है, यानी दुर्गंध का नाश करने वाला। हमारे आयुर्वेद में इसकी तासीर को ठंडा बताया गया है, यानी यह वात, पित्त और कफ तीनों का नाश करने में सक्षम होता है। इसके अलावा अगर आपको सिरदर्द हो रहा हो तो पुदीने की पत्तियों की चाय बनाकर धीरे-धीरे उसका सेवन करने से सिर दर्द में, माइग्रेन में बहुत लाभ होता है। जिन लोगों में डैंड्रफ या रूसी की समस्या ज़्यादा होती हो, उन्हें भी पुदीने की पत्तियों का अर्क बनाकर उसे पानी में डालकर उसे सिर में लगाना चाहिए या उस पानी से नहाना चाहिए। अगर आपके मुंह में छाले बहुत ज़्यादा होते हैं तो पुदीने की पत्तियों का रस अगर छाले में लगाया जाएगा तो छालों की समस्या दूर हो जाती है। इसके अलावा पुदीने की पत्तियों के रस से आप अपना गार्गल भी कर सकते हैं, जिससे आपकी माउथ हेल्थ अच्छी होगी और छालों का प्रकोप आपको कम होगा। यदि आपको दांत में दर्द हो रहा हो तो आप पुदीने की पत्तियों का पेस्ट बनाकर होम रेमेडी के रूप में दांत में उस जगह पर लगा सकते हैं, इससे भी आपको बहुत आराम मिलेगा।
कई बार ऐसा होता है कि हम बीमार हो जाते हैं और लगातार दवाओं का सेवन करने से हमारी भूख नष्ट हो जाती है, हमें एसिडिटी की शिकायत होने लगती है। तो ऐसे समय में पुदीने का अर्क थोड़ी सी मात्रा में पानी के साथ मिलाकर लगातार उसका सेवन अगर हम करें तो इस समस्या से हमें निजात मिल सकती है और दोबारा हमारी भूख जागृत हो सकती है। इसके अलावा एक और चीज़ है कि अगर आपको पेशाब में जलन हो रही हो, पेशाब के मार्ग में दर्द हो रहा हो, तो उस समय भी आपको पुदीने की पत्तियों का रस थोड़ी सी शुद्ध मिश्री के साथ मिलाकर इसका सेवन करना चाहिए। इससे आपके पेशाब में जलन, दर्द और अन्य समस्याएं दूर हो सकती हैं। स्किन डिसऑर्डर्स और घाव को सुखाने में भी पुदीने की पत्तियों का प्रभावित स्थान पर लेप करना और पुदीने की अर्क का थोड़ी सी मात्रा में लगातार सेवन करना, इससे फ़ायदा मिल सकता है। इसके अलावा बहुत सारी महिलाओं में यह देखने में आता है कि पीरियड्स के दौरान बहुत अधिक दर्द और क्रैम्प्स होते हैं, तो ऐसी महिलाओं को पुदीने की चाय का नियमित इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि यह रोग जो है वह वात के बिगड़ने से होता है। तो आयुर्वेद में यह बताया गया है कि अगर पुदीने की पत्तियों की चाय इस समय में इसका सेवन किया जाएगा तो इससे ज़रूर लाभ मिलेगा।